सबसे पहला काम जो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ that is a sunburst plot, जो आप टाइटैनिक के डेटा पे भी बना सकते हो और किसी भी किस्म का डेटा हो आप उस पर भी बना सकते हैं। तो डेटा जो है एग्जांपल डेटा टाइटैनिक का हम यूज़ करेंगे, but then I will show you कि sunburst plot जब बड़े वाला बनता है तो किस तरीके से बनता है। अ, मैं अभी आप लोगों के सामने जो है वो स्क्रीन जो है उसे शेयर करता हूँ, just give me one second, और फिर हम इस प्लॉट को बनाने वाले हैं। ओके जी, तो ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है और and you can actually see the screen, that's a good thing. अब इस स्क्रीन के ऊपर अगर आप गौर करें तो जो हमारे पास पहली 15 plots वाली, अ, जो नोटबुक थी उसी के अंदर ही मैंने एक प्लॉट जो है उसे ड्रॉ किया है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने बताया है कि आप तकरीबन कुछ लाइनों के अंदर, मैं यहीं से इसे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे ज़ीरो थ्री, बल्कि नॉट हियर, इस plotly के अंदर zero three underscore sunburst dot I P Y N B करके हम नई नोटबुक बनाते हैं और इसके अंदर जो हमारे कर्नल साहब है वो सिलेक्ट करते हैं python ई डी ए वाला, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ sunburst plot to show hierarchy, ठीक है, hierarchy. I don't know if the spellings are correct और not, but spellings are there, so hierarchy, and इसको हम इस तरीके से लिखते हैं। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें तो I will just paste the code simply. तो आप सबसे पहले करेंगे plotly dot express as P X, इसको इंपोर्ट करेंगे, ऑब्वियसली आपको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा, and then you will have this seaborn in there. Seaborn से हमने टाइटैनिक का डेटा लिया जो आपको पहले भी आता है। यहाँ पे हमने फिगर बनानी है सनबर्स्ट, तो पी एक्स डॉट सनबर्स्ट यहाँ पे लिखना है, टाइटैनिक लिखना है, यानी कि जो डेटा सेट है मैंने इसको टाइटैनिक बोला है, आप इसको डी एफ भी बोल सकते हैं। So you can also call this D F, D F, और इसके बाद कोमा डालना है। मैंने एंटर इस वजह से डाला है क्योंकि ये स्क्रीन जो है ना फिर, अ, आपको वो आगे आगे कोड लेके जाती रहेगी, तो मैंने एंटर डाला, वो इंडेंटेशन हो गई वहाँ पे। पाथ दिया, सबसे पहले मेल फीमेल आएगा मेरे पास, फिर क्लास आएगी फर्स्ट सेकंड थर्ड, फिर आएगा हु यानी कि मैन है, वुमेन है या चाइल्ड है, फिर आएगा मेरे पास अलाइव, फिर आएगा मेरे पास अलोन। जो वैल्यूज़ मैंने देनी है वो है सर्वाइव्ड की और सेक्स की। और यहाँ पे मैं इस प्लॉट को शो करता हूँ, मैं इसको रन करता हूँ यहाँ पे, तो मेरे पास जो plotly है वो डेटा को फेच करके लाइब्रेरी सारी मेरे पास एक इस तरीके से प्लॉट आ जाएगा। अब आप अगर इस प्लॉट को गौर से देखें So you can have an idea कि यार स्टार्ट जहाँ से हो रहा है वो है मेल वर्सेस फीमेल, ठीक है। अब मैं अगर मेल पे क्लिक करता हूँ तो सारा मेल्स का डेटा आ गया टाइटैनिक का। मुझे सिर्फ फर्स्ट क्लास वाले चाहिए, मैं फर्स्ट क्लास पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैन है और चाइल्ड है। ऑब्वियसली क्योंकि हमने मेल को सिलेक्ट किया तो मैन और चाइल्ड है, इसका मतलब जो मेल चाइल्ड हैं वो यहाँ पे हैं। तो ये मेल चाइल्ड अगर येस है तो ये यहाँ पे आ जाएगा और फॉल्स जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ट्रू और फॉल्स हमारे पास आ जाएगा। किस चीज़ का ट्रू और फॉल्स हमारे पास सर्वाइव्ड का, ठीक है। And then there are many other things. अगर मैं यहाँ पे फीमेल को सिलेक्ट करूँ, फर्स्ट सेकंड थर्ड आ गया, वुमेन आ गया, येस आ गया, ट्रू फॉल्स आ गया, then I can say कि ये कितने हमारे पास डेटा सेट है। सो, इस तरीके से आप sunburst plot, plot बना सकते हैं। और जब आप कहीं पे भी प्रेजेंटेशन दें तो आपके पास अगर डेटा सेट कुछ इस तरीके से है जो कैटेगोरिकल वेरिएबल ज़्यादा उसके अंदर है, यानी कि क्लास की आगे क्लास, फिर उसकी आगे क्लास, फिर उसकी आगे classes classes classes, group by division होती जाती है, तो आप ये sunburst plot बना सकते हैं। और इसका कोड जो है मैं ऑलरेडी फेच कर दूंगा ये sunburst plot का। It will be easier for you to make a plot like this. अब आपने ये करना है कि डिफरेंट, अ, किस्म की जो आपके पास डेटा सेट्स होंगे आप उसके ऊपर sunburst plot जो है वो बना सकते हैं। एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ sunburst plot के लिए जो ज़रूरी है, आपके डेटा में हायरार्की होना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल मैं एक और डेटा सेट पे यही sunburst plot बनाने की कोशिश करता हूँ। मैं यहाँ से इसको बोलता हूँ tips equal to S N S dot load data set और इसके अंदर टिप्स का डेटा ले आते हैं, ठीक है। टिप्स का डेटा लिया, टिप्स का डेटा क्या है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। टिप्स डॉट हेड, ये डेटा सेट बड़ा मशहूर ज़माना है। इसके अंदर आप अगर देखें तो हमारे पास है, ये बेसिकली होटल का डेटा है जहाँ पे डे है हमारे पास सैटरडे संडे और थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे, चार दिन है। स्मोकर है येस और नो, फीमेल है कि मेल है, टिप कितनी दी और उनका बिल कितना बना था, टाइम कौन सा था खाने का और कितने साइज का टेबल था। So this is how you can have a kind of, uh, you know, uh, अपना डेटा सेट और इस डेटा सेट को मद्देनजर रखते हुए आप अपना sunburst plot बना सकते हैं। अच्छा, अक्सर औकात आपने देखा होगा मेरे पास यहाँ पे एक्सटेंशन के अंदर ना अक्सर आ रहा होता है कि रीलोड कर लें। मैं इसको रीलोड करता हूँ तो मेरा वी एस कोड फ़ौरन से रीलोड हो जाता है, जिससे क्या होता है कुछ एक्सटेंशंस जो काम नहीं कर रही होती वो ठीक हो जाती हैं। और यूजुअली ये जब कोई एक्सटेंशन अपडेट होती है तब ये ऑप्शन आती है, तो आप यहाँ से भी इसको चेक कर सकते हैं, राइट। तो मैंने इसे रीलोड कर लिया, मेरे पास ये वाला डेटा सेट है। अब मैं इसी के ऊपर sunburst plot बनाने की कोशिश करूंगा and I will just copy this code और यहाँ पे इसे हेड के, बल्कि हेड के बाद ही पेस्ट कर दूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। ये है टिप्स का डेटा, तो यहाँ पे टिप्स लिखूंगा। अब मैं हायरार्की बनाने लगा हूँ। अगर आप गौर करें हमारे पास पहले है सेक्स यानी कि मेल फीमेल, तो मैं इसको वैसे ही रखता हूँ। फिर मैं कहता हूँ कि उनका पता चल जाए कि वो स्मोकर हैं कि नॉन स्मोकर हैं, तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ से फॉर एग्जांपल स्मोकर। फिर मैं देखता हूँ कि डे कौन सा था, फिर मैं आगे कहता हूँ कि टाइम कौन सा था, ठीक है। And then I can also say कि, अ, बल्कि मैं इतना इसे रखता हूँ और यहाँ पे सिंपली वैल्यू के अंदर मैं कर देता हूँ साइज, ठीक है। कलर जो है उसका मैं सेक्स की बेस पे कर देता हूँ। लेट्स रन दिस, और ये मेरे पास पहली एरर आ गई, name P X is not define. Reason ये है कि मैंने ये वाली जो दो लाइब्रेरीज हैं जब मैंने रीलोड किया, I have to rerun these two things. तो मैं इनको यहीं पे लिख लेता हूँ ताकि मेरे पास ये इसी तरीके से चल पड़े, या मैं सभी को रन कर देता हूँ ऊपर वालों को, तो मेरे पास पहले वो वाला प्लॉट बन जाएगा and then I can create this plot. ये मेरे पास प्लॉट बन गया। अब आप अगर गौर करें पूरा डेटा सेट मेरे पास एक sunburst plot के अंदर आ गया। मैं अगर मेल को चेक करूं तो ये मेरे पास मेल है इस डेटा सेट के, ठीक है। आगे मेरे पास हायरार्की क्या है, अगर आप गौर करें तो मेल के बाद मैंने स्मोकर दिया है, तो ये जो येस और नो है ये स्मोकर का है। तो वो लोग जो स्मोकर है मैं येस पे क्लिक करता हूँ, और जो Friday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday आए हैं, तो आपको साइज ऑफ द प्लॉट बता रहा है कि सबसे ज़्यादा मेल जो स्मोकर हैं वो कब आते हैं खाना खाने। अगर आप चेक करें तो आपका सैटरडे का टाइम है, ठीक है, इकहत्तर, यहाँ पे उनतालीस, यहाँ पे तेईस, यहाँ पे सत्रह, तो ये साइज़ की बेस पे है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो मुझे पता चल रहा है कि लंच है, डिनर है, लंच है, डिनर है, डिनर है। तो यूजुअली क्या होता है, सैटरडे को ज़्यादातर लोग डिनर करते हैं। अगर आप गौर करें सिर्फ डिनर की वैल्यूज़ आ रही हैं, लंच हमारे पास आई नहीं। तो हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सैटरडे को बहुत कम लोग जो हैं लंच, लंच पे जाते हैं। रीज़न क्या है, क्योंकि डिनर वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं, अगले दिन छुट्टी होती है। यहाँ से वापस जाते हैं, फ्राइडे को देखते हैं। तो मैं वेस्टर्न कल्चर की बात कर रहा हूँ। फ्राइडे को ज़्यादातर लोग लंच करते हैं। रीज़न क्या है, कुछ बिजनेस मीटिंग्स होती हैं या वो अपने डिफरेंट किस्म के जो सिनेरियोज हैं कि आज वीक डेज ख़त्म हो रहे हैं तो लंच कर लेते हैं। और डिनर भी काफ़ी लोग करते हैं क्योंकि, अ, अक्सर औक़ात फ्राइडे की नाइट जो होती है वो इन लोगों की पार्टी नाइट भी होती है। सो ये हमारे पास सिनेरियो आ गया। थर्सडे को देखें तो ज़्यादातर लंच है, डिनर है ही नहीं। क्यों? क्योंकि फ्राइडे को उन्होंने काम पे जाना होता है। So we can take insights from the data using these sunburst plots, ठीक है। और अगर आप नॉन स्मोकर को देखें तो ये डेटा आपके पास, स्मोकर को देखें तो ये डेटा है आपके पास। अगर आप, आप गौर करें, नॉन स्मोकर बंदा फ्राइडे को बहुत कम जाते हैं, लेकिन संडे को डिनर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। ऑन दी अदर साइड अगर मैं यस स्मोकर वाले लूँ तो सैटरडे को डिनर ज़्यादा हो रहा है, संडे को कम हो रहा है। तो the size of plot can also tell you कि हमारे पास ज़्यादातर लोग किस तरीके से आगे जा रहे हैं। So this is how you can have an idea. और जैसे ही आप वैल्यू की बात करें तो क्योंकि मैंने वैल्यूज़ यहाँ पे साइज़ की दी हैं, तो अगर आप गौर करें जैसे मैं किसी चीज़ को होवर करता हूँ मेरे पास साइज़ आ जाता है, यानी कि साइज़ की वैल्यू आ जाती है कि टोटल कितने लोगों का वो साइज़ था। अगर मैं टोटल बिल की बात करूँ यहाँ पे, फॉर एग्जांपल मैं साइज़ को टोटल अंडरस्कोर बिल के अंदर कन्वर्ट कर दूं, if they are using one L और डबल एल, डबल एल, अब मैं इसको ड्रॉ करता हूँ। Now you will see, जैसे मैं इसको करता हूँ मुझे रेस्टोरेंट ने उस दिन डिनर से कितना कमाया, वो टोटल मेरे पास बिल आ रहा है आठ सौ सत्तर इशारिया चौंतीस डॉलर, ठीक है। और अगर आप गौर करें इस पूरे प्लॉट के अंदर सबसे ज़्यादा बिल कहाँ पे बना है, ये वाले डिनर पे, संडे के डिनर पे आठ सौ सतहत्तर, सैटरडे के डिनर पे बहुत कम बना है। और ये डिनर की बेस पे यानी कि टोटल बिल की बेस पे हमारे पास सारे का सारा डेटा आ गया। अब आप इसी को देख के देखते हुए बता सकते हैं कि कौन ज़्यादा बिल दे रहा है। अब अगर मैं ये कहूँ कि बिल की बजाय मैं सिर्फ टिप्स देखता हूँ, सॉरी टिप, कि किसने टिप कितनी दी है, और अगर आप गौर करें ज़ाहिर बात है जिनका बिल ज़्यादा बना है उन्होंने ही टिप ज़्यादा दी होगी, तो यहाँ पे एक सौ तैंतीस डॉलर सिर्फ टिप बने। तो जस्ट इमेजिन कि सबसे कम टिप कहाँ पे बनी है। अगर आप गौर करें सबसे कम टिप कौन दे रहा है यहाँ पे, कोई बता सकता है? लड़के दे रहे हैं कि लड़कियाँ दे रही हैं कम टिप्स? सिंपली आप चेक करें मेल का जो साइज़ है यहाँ पे ये हाफ पाई से ज़्यादा आ रहा है, तो अगर ये पूरा एक पाई आप तसव्वुर कर लें उसका छोटा चंक जो है वो फीमेल जो है वो टिप्स दे रही हैं, लेकिन on the other side male जो है वो ज़्यादा टिप दे रहे हैं अगर आप गौर करें, ठीक है। और ये प्लॉट हमें यहीं से सारी इन्फॉर्मेशन दे देता है। अगर आप गौर करें संडे को डिनर टाइम मेल ने दी है जी एक सौ तैंतीस डॉलर, फीमेल ने दिए चौदह dollar tip, lunch time Friday को सात डॉलर, फिर इतने डॉलर, फिर इतने डॉलर। फिर हमारे पास फर्दर स्मोकर और नॉन स्मोकर भी हैं, तो फीमेल जो है ज़ाहिर बात है वो स्मोकर कम है, नॉन स्मोकर ज़्यादा है। यहाँ पे ये तकरीबन, अ, जो नॉन स्मोकर मेल्स हैं वो ज़्यादा हैं। So in this way we can have a lot of information जो हमारे पास यहाँ पे सेव हो सकती है, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। And based on this you can have an idea कि कब टिप ज़्यादा मिलनी है। थर्सडे के डिनर टाइम पे टिप लड़कों ने बहुत कम दी क्योंकि जाते ही कम है, लेकिन यहाँ पे थर्सडे के डिनर टाइम के पास लड़कियाँ हैं ही नहीं हैं अगर आप गौर करें, ठीक है। तो लड़कियाँ गई ही नहीं हैं, मतलब फीमेल गई नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर टेबल साइज़ की बात करें तो वो एक डिफरेंट आइडिया है। अगर मैं यहाँ पे साइज़ लिखता हूँ ना तो ये मुझे बता देगा, सॉरी ये टेबल साइज़ है कि एक साइज़ एक टेबल पे कितने लोग बैठे। अगर आप गौर करें साइज़ की बेस पे भी हमारे पास जो पाई बन रही है वो मेल्स की ज़्यादा बन रही है। And there are many other, uh, ideas जो आप यहीं से लगा सकते हैं, and then you can actually calculate many things. तो ये जो sunburst plot है इस तरह काम आता है। किसी भी डेटा पे आप लगाएं इसको, यहाँ पे आपने कैटेगोरिकल वेरिएबल रखने हैं, जो वैल्यूज़ आपने दिखानी है वो टिप यहाँ पे आ जाएगी। अब आपकी छोटी सी असाइनमेंट ये है, how can we add more values when we hover the point.
हम किस तरीके से, जब मैं होवर करता हूँ यहाँ पे, ये सिर्फ मेरे पास आ रहा है टिप, ठीक है, टिप आ रही है मेरे पास। How can I add more values on the plot, ठीक है। तो ये हमारी असाइनमेंट है छोटी सी। आपने क्या करना है, यहाँ पे टिप की बजाय दो तीन कॉलम्स ऐड करने हैं, वो कैसे करने हैं वो आप बताएंगे, ठीक है। एक और चीज़ मैं यहीं पे आपको बता दूं कि सेक्स की बजाय अगर आप स्मोकर लिखते हैं ना, तो अगर अब आप गौर करें, अब आपका पूरा प्लॉट जो है वो स्मोकर और नॉन स्मोकर की बेस पे कलर्ड हो गया। और जो उससे नीचे हायरार्की थी, यानी कि स्मोकर से पहले जो चीज़ थी वो सिंगल कलर में आ गई, स्मोकर येस और नो की बेस पे ये सारा प्लॉट आपका बन गया, ठीक है। रेड वाले जो हैं वो नॉन स्मोकर हैं, ब्लू वाले स्मोकर हैं। So this is how you can actually divide into different colours. और अगर मैं यहाँ पे डे वाइज कलर कर दूँ तो जनाबे वाला ये देखें, चार दिन है हमारे पास, चार कलर आ गए, ठीक है, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप चेक करें तो ये हमारा थर्सडे है, सैटरडे है, संडे है, और अगर यहाँ पे कॉल करें थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, तो इस तरीके से हमारे पास कलर्स आ जाएंगे। सो यूजुअली आप अपनी मर्जी से ये कलर्स दे सकते हैं, right. And then you can make, uh, more plots like this. Okay जी, तो यहाँ पे अगर इसी असाइनमेंट की बात करें तो सिंपली आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं, जो मैंने गिटहब कोपायलट को यूज़ करके किया है। And now you can see कि मेरे पास टिप भी आ रही है और मेरे पास परसेंटेज भी आ रही है। And there are many other things जो आप कर सकते हैं। मैं इस असाइनमेंट को आपके ज़ुम्मे छोड़ता हूँ और मैं इसी, अ, जो नोटबुक है इसको यहीं पे फिनिश करता हूँ। अब आपको जिस प्लॉट की अब समझ आई है, जिस पे मैंने थोड़ा सा टाइम लगाया, ये बेसिकली आपको डेटा को स्मेल करने में, डेटा को सूंघने में, डेटा का आइडिया लगाने में हेल्प करता है। अगर आप इस प्लॉट को मास्टर कर लेते हैं, believe me you can master a lot of E D A techniques जो आपने पहले सीखी हुई हैं, लेकिन datavisualization के थ्रू आप उन्हें देख सकते हैं। तो ये तो हो गया जनाब हमारा sunburst plot. होपफुली आपको समझ आई होगी। Assignment as soon as possible इसकी भेज दीजिएगा।